प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले साल लाल किले से अपने अभिभाषण के दौरान घोषणा की थी कि लड़कियों के शादी की उम्र को बढ़ाया जाना चाहिए। इसके अनुरूप सरकार ने लड़कियों के लिए शादी की वैध न्यूनतम उम्र 18 साल से बढ़ाकर 21 साल करने का फैसला किया है। दूल्हा दुल्हन की न्यूनतम उम्र में समानता लाने के लिए तैयार प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। देश में इसके पहले भी दुल्हन की न्यूनतम न्यूनतम उम्र बढ़ाकर 12 से 14 और 15 फिर 18 किया गया था, लेकिन हर बार ये दूल्हे की न्यूनतम उम्र से कम ही रही। सरकार के ताज़ा फैसले से देश में लड़कियों व लड़के की शादी की वैध न्यूनतम उम्र समान हो जाएगी। कानून में संशोधन करने संबंधी विधेयक संसद के मौजूदा शीतकालीन सत्र में लाया जा सकता है। प्रस्तावित विधेयक में विभिन्न समुदायों के विवाह से संबंधित पर्सनल लॉ में महत्वपूर्ण बदलाव का प्रयास किया जा सकता है ताकि विवाह के लिए उम्र में एकरूपता सुनिश्चित की जा सके। एक समिति बनाई गई थी जिसकी अध्यक्ष समता पार्टी की पूर्व अध्यक्ष जया जेटली ने कहा कि लड़कियों को भी कमाने और पुरुषों के बराबर होने का अवसर दिया जाना चाहिए। यदि प्रत्येक क्षेत्र में लैंगिक समानता और सशक्तिकरण की बात करते हैं तो फिर विवाह में ऐसा क्यों नहीं कर सकते? ये बहुत ही विचित्र बात है कि लड़की 18 साल में शादी के योग्य हो सकती है, जबकि इस कारण से उसके कॉलेज जाने का अवसर खत्म हो जाता है। दूसरी तरफ लड़के के पास अपने जीवन और जीविका के लिए तैयार होने का 21 की उम्र तक अवसर होता है। सिफारिश करने से पहले बहुत सारे लोगों से इसकी राय ली गई थी। लैंगिक निष्पक्षता के लिहाज से उम्र बढ़ाने की ज़रूरत समझा गया। इसके अलावा जल्द शादी होने से लड़कियों की शिक्षा, उनकी आजीविका के स्तर पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है, इसलिए सशक्तिकरण में मदद मिलेगी। जल्दी गर्भधारण कर माताओं और उसके बच्चों के पोषण स्तर और स्वास्थ्य पर विपरीत भी असर पड़ता है। इससे शिशु और मातृ मृत्यु दर कम करने में मुश्किल होती है। उम्र बढ़ाकर 21 साल करने के लिए तीन कानूनों में संशोधन करना पड़ेगा। ये हैं विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन, बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 और हिंदू विवाह अधिनियम 1955। इन तीनों में न्यूनतम उम्र लड़की की 18 और लड़के की 21 है। सरकार ने ये निर्णय समता पार्टी की पूर्व अध्यक्ष जया जेटली की अध्यक्षता वाले कार्यबल की सिफारिश पर लिया है। वर्ष 2020 में इस कार्यबल का गठन किया गया था, जिसमें कई दिग्गज और शिक्षाविद शामिल थे। आपको बता दें कि ब्रिटिश राज के दौरान एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे पास किया गया था। इसके तहत भारतीय लड़कियों की शादी की न्यूनतम उम्र बढ़ाकर 12 साल निर्धारित की गई।
ब्रिटिश राज में ही वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निरोधक कानून बनाया गया। शारदा एक्ट के नाम से मशहूर इस कानून के तहत लड़कियों के विवाह की उम्र बढ़ाकर 14 साल कर दी गई। आज़ादी के बाद वर्ष उन्नीस सौ उनचास में भारत की अंतरिम सरकार ने कानून में संशोधन करके बेटियों की शादी की उम्र बढ़ाकर 15 साल कर दी। भारत सरकार ने 1978 में शारदा एक्ट में संशोधन करके लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र 18 साल कर दी। विदेश में शादियों की उम्र की बात करें तो अमेरिका में लड़के और लड़कियों की 18-18 साल, ब्रिटेन में 16-16, जर्मनी में 18-18, फ्रांस में भी 18-18, चीन में 20 और 22 यानी 20 लड़की और 22 लड़के की, बांग्लादेश में 18 21 तथा पाकिस्तान में 16 और 18 निर्धारित हैं।